दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से बड़ी खबरें लेकर आए हैं। दिन भर के मुख्य समाचार इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। दोस्तों ये दिन भर की वो बड़ी खबरें हैं जो आप सभी के लिए जानना बहुत ही जरूरी है, महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो में लगातार हमारे साथ बने रहिए। वहीं दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि राहुल गांधी की लोकप्रियता पहले से बढ़ी है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपना समर्थन दर्ज करवाइएगा। चलिए दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर बड़ी खबर निकल के आई है, इंडियन यूथ congress ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यहाँ पर एक ट्वीट किया है जिसमें लिखा है, जो कल तक congress द्वारा लाए गए महिला आरक्षण के खिलाफ खड़े थे वो अब कहेंगे ये तो हमारा सपना था। जी हाँ दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी का पुराना बयान सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दोस्तों यहाँ पर आपको बताते चलें, योगी आदित्यनाथ जब सांसद थे तो सांसद रहते हुए 2010 में उन्होंने किया था 33% महिला आरक्षण का पुरजोर विरोध। जी हाँ दोस्तों, बीजेपी का चाल और चरित्र और चेहरा यहाँ पर स्पष्ट तौर पर देखा जा सकता है। जब ये लोग विपक्ष में थे तो यहाँ पर महिला आरक्षण का पुरजोर विरोध कर रहे थे। देख सकते हैं दोस्तों, जब चुनाव नज़दीक आ गए हैं तो यहाँ पर वोटरों को लुभाने के लिए इस प्रकार के बिल लाए जा रहे हैं। अभी तक 9 साल से पूर्ण बहुमत था आपके पास, तो आप ऐसा बिल क्यों नहीं लाए, जबकि यह बिल पहले भी पास हो जा सकता था। वहीं दोस्तों congress पार्टी इस पर बीजेपी पर हमलावर है और सीएम योगी आदित्यनाथ का पुराना बयान भी जमकर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ रिटायर्ड आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने भी एक ट्वीट किया है जिसमें बीजेपी IT cell के प्रमुख अमित मालवीय के पुराने ट्वीट वायरल हुए हैं। जी हां दोस्तों, बीजेपी पार्टी महिला आरक्षण बिल के विरोध में हमेशा रही है। आज congress के दबाव में इन्हें झुकना पड़ा है। आपको बताते चलें दोस्तों, अमित मालवीय जो बीजेपी IT cell के प्रमुख हैं, इनके जो ट्वीट वायरल हुए हैं उसमें यह स्पष्ट तौर पर कहते सुने जा सकते हैं। इन्होंने लिखा है कि महिला आरक्षण बिल नहीं लाना चाहिए। जब congress सरकार में थी तो ये लोग इस बिल का विरोध कर रहे थे, लेकिन चुनाव के नज़दीक आते ही ये लोग यहाँ पर इसे मुद्दा बनाने में जुट गए हैं। ये खबर निकल के आई दोस्तों। इसी के साथ अगली खबर की तरफ चलते हैं। इंडिया गठबंधन होने वाला है और भी मजबूत। जी हाँ दोस्तों, इस समय की बिग ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आई है। विपक्षी गठबंधन इंडिया में बीएसपी हो सकती है शामिल। इस समय की बड़ी खबर बताते चलें, लोकसभा चुनाव जीतने के लिए इंडिया गठबंधन कोई कसर नहीं छोड़ना चाहता। बसपा को साथ लाने की कोशिश उसकी इसी रणनीति का हिस्सा है। यूपी के विधानसभा चुनाव से पहले congress और बसपा के शीर्ष नेतृत्व के बीच बातचीत का सिलसिला शुरू हो चुका है। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर प्रियंका गांधी और मायावती के बीच मुलाकात हुई है दोस्तों। इंडिया गठबंधन में आ सकती है बीएसपी। दोस्तों आपको बताते चलें, इंडिया गठबंधन को लेकर यहां पर बीएसपी की ओर से सकारात्मक संकेत दिए गए हैं और यहां पर दोस्तों सूत्रों ने यही जानकारी दी है कि बीएसपी जल्द ही इंडिया गठबंधन में आ सकती है।
ये दोस्तों देख सकते हैं, इस समय की बड़ी खबर निकल के आई। इसी के साथ अगली खबर की तरफ चलते हैं। बड़ी खबर दोस्तों, लोकसभा में आज ही पेश होगा महिला आरक्षण बिल, कानून मंत्री करेंगे पेश। सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि महिला आरक्षण बिल लोकसभा में कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल पेश करेंगे। विधेयक को सदन में पारित कराने के लिए 20 सितंबर को चर्चा होगी और 21 सितंबर को राज्यसभा में बिल पेश होगा। वहीं दोस्तों, सोनिया गांधी से महिला आरक्षण बिल पर जब एक पत्रकार ने उनकी राय पूछी तो सोनिया गांधी ने कहा कि ये हमारा है, ये अपना बिल है। गौरतलब है कि पीएम मोदी कैबिनेट ने महिला आरक्षण बिल को मंजूरी दे दी है। वहीं दोस्तों, खबर सामने आने के बाद कांग्रेस ने केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा लोकसभा में पेश किए जाने वाले महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी देने की रिपोर्ट का स्वागत किया है। congress पार्टी ने महिला आरक्षण बिल के लिए पूर्व पीएम राजीव गांधी, सोनिया गांधी और राहुल गांधी को क्रेडिट दिया है। दोस्तों, congress पार्टी ने एक्स पर एक वीडियो जारी कर कहा कि महिला आरक्षण बिल की नींव रखने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने पहल की थी। वीडियो में congress ये भी दावा कर रही है कि सोनिया गांधी ने साल 2011 में इस बिल के लिए लोकसभा में आवाज़ उठाई थी। यह बिल दोस्तों राज्यसभा से तो पास हो गया था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से लोकसभा में अटक गया था। वीडियो में बताया गया है कि राहुल गांधी ने भी साल 2018 में कहा था कि हमारी पार्टी महिला आरक्षण बिल को पास कराने के लिए मोदी सरकार के साथ खड़ी है। congress पार्टी ने यहां पर आरोप लगाया कि बहुमत होने के बावजूद इतने समय से पीएम मोदी ने लोकसभा में महिला आरक्षण बिल को पास कराने की कोई कोशिश नहीं की। वहीं दोस्तों, उम्मीद है महिला आरक्षण बिल आम राय से पारित हो जाएगा। ज्यादातर दल पक्ष में हैं। congress ने बिना शर्त समर्थन दिया है सरकार को। बड़ी खबर निकल के आई, एक और खबर की तरफ चलते हैं। हो सकता है 2024 के बाद देश में चुनाव नहीं हो, मैं गारंटी दे सकता हूं, आरजेडी सांसद का बड़ा दावा। जी हां दोस्तों, पुरानी संसद से नई संसद में कामकाज यहां पर ट्रांसफर हो गया है। इसी बीच संसद के विशेष सत्र में यहां पर मनोज झा भी शिरकत करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने बड़ा दावा किया। आरजेडी नेता ने संभावना जताई कि 2024 के बाद देश में चुनाव नहीं होंगे। मीडिया से बात करते हुए राज्यसभा सांसद मनोज झा ने कहा कि इस तरह के माहौल में राजनीति से हटकर अलग लड़ाई लड़नी होगी। हो सकता है कि 2024 के बाद इस देश में चुनाव नहीं हो। मैं गारंटी दे सकता हूं कि 2024 के बाद लोगों की सहमति से ऐसा कहा जाएगा कि देश में अब चुनाव नहीं होंगे।
उन्होंने कहा कि लोगों से कहा जाएगा कि चुनाव कराना बहुत खर्चीला है और हम एक गरीब देश हैं, इसलिए अब चुनाव नहीं कराए जा सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, आरजेडी सांसद ने ये बड़ा दावा किया है और यहाँ पर आप लोगों की क्या कुछ राय है, आप भी अपनी राय जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। इंडिया गठबंधन के मजबूत हो रहे कदमों से यहाँ पर सीधे तौर पर बीजेपी में फूट पड़ गई है, एनडीए टूटने लगी है अभी से ही। जी हाँ दोस्तों, तमिलनाडु की बड़ी पार्टी एआईएडीएमके भाजपा से अलग राहें कर ली हैं। दोनों पार्टी के राहें अलग होने पर आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने यहां पर बीजेपी पर निशाना साधा है। राघव चड्ढा ने अपने ऑफिशियल एक्स यानी कि पूर्व में ट्विटर से ट्वीट किया। ट्वीट करते हुए चड्ढा ने लिखा, जब भी किसी ने इंडिया को तोड़ने की कोशिश की है वो खुद टूटकर बिखर गया, आज भी ऐसा ही हुआ है। राघव चड्ढा ने आगे अपने ट्वीट में लिखा, हमारा इंडिया गठबंधन तो कल भी मजबूत था, आज भी मजबूत है, मगर अफसोस कि दूसरे के घरों पर पत्थर मारने वाला एनडीए अपना ही घर नहीं बचा पाया है। गौरतलब है, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले एआईएडीएमके ने भाजपा के साथ गठबंधन खत्म करने का दावा किया है। एआईएडीएमके की ओर से कहा गया कि भगवा पार्टी के साथ अब से उनका कोई गठबंधन नहीं है। इसी के साथ चलिए दोस्तों अगली ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ चलते हैं। राज्यसभा में एक बार फिर से विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे बरसे हैं मोदी सरकार पर। सरकार विपक्ष को ईडी से डराने धमकाने की कोशिश कर रही है, विपक्ष को कमजोर करने की यहां पर एक रणनीति के तहत कोशिश की जा रही है। दोस्तों, मोदी सरकार इस समय बैकफुट पर आ गई है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोर्चा खोल दिया है राज्यसभा में। मल्लिकार्जुन खड़गे ने सरकार को सलाह दी कि अगर वह कुछ नहीं कर सकती है तो कुर्सी छोड़ दें। साथ ही उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि केंद्र मजबूत विपक्ष को कमजोर करने के लिए ईडी के जरिए उसे डराने की कोशिश कर रही है। खड़गे ने कहा कि प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू मजबूत विपक्ष में विश्वास करते थे। नेहरू ने यहां तक कहा था कि अगर मजबूत विपक्ष नहीं है तो व्यवस्था में गंभीर खामी है। प्रधानमंत्री मोदी पर यहां पर जबरदस्त तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे ने निशाना साधा। दोस्तों, आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार थे जो आप सभी तक पहुंचाए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ भी। आप सभी दोस्तों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।